बॉलिवुड एक्ट्रेस करीना कपूर खान अपने बेबाक अंदास के लिए काफी ज्यादा फीमस हैं आप सब जानते हैं करीना का बोल्ट और बेबाक अंदास ही है जो उन्हें पी टाउन की बाकी हर एक्ट्रेस से बिलकुल अलग बनाता है अपने करियर की उचाई पर सैफ अली खान के साथ शादी करने वाली करीना कपूर खान अपनी प्रेगनिंसी के दौरान भी काफी ज्यादा चर्चे बतोरती हैं आप सब जानते हैं अकसर बॉल्ट की एक्ट्रेस से बीच एक ट्रेंट देखा गया है प्रेगनिंसी के दौरान की एक्ट्रेस से हो जाती हैं पूरी तरह से गायब बट वेन इट कमस टू बेबो करीना ने किया सब कुछ अलग बेबी बंप के साथ फोटो शूट, वीरेदी वेडिंग की शूटिंग और भी रियालिटी शोज में जाकर अपनी मौझूद की दर्च कराना करीना ने अपने आपको कभी घर में कैद नहीं किया बलकि फिल्मों में काम किया है और शायद इसकी लिए बेबो हर एक लेडी के लिए इंस्पिरेशन है अब इन सब के बीच में करीना का एक इंटर्व्यू इंटरनेक पर वाइरल हुआ है इस इंटर्व्यू में वो अपनी प्रेगनिंसी को लेकर खुल कर बाते करती है इस इंटर्व्यू में करीना बताती है कि घर में खुद को कैद क्यों करना ये सारी चीजे अगर हम फेस कर रहे हैं तो जरूरी है उन्हें एकसेप्ट करके हर किसी के सामने रखना इंटर्वियू में बेवो कहती है बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया कि उन्होंने कभी किसी इंटियन एक्ट्रेस को प्रेगनेंट नहीं देखा क्योंकि इंटियन एक्ट्रेस जो प्रेगनेंट हुई लोगों से छिपने लगी या तो लंजन अमारिका चली गई या फिर अपने घरों की चार दिवारों में कैध हो गई ये इसलिए क्योंकि आप उन्हें फैक नहीं देख सकते या आप उसे फूला हुआ नहीं देख सकते हाथ सूच जाते हैं चहरा सूच जाता है करीना ने कहा कि हमने कौफी विद करन की शूटिंग नवंबर या दिसंबर के पहले हफते में की 20 दिन बाद मैंने तैमूर को जर्म दिया कौफी विद करन की काउच पर जब मैं पहूची मैं फूली हुई थी लेकिन मैं काफी अच्छी लग रही थी बाद में मैंने एपिसोड देखा तो मुझे रिलाइज हुआ कि मैं काफी मोटी लग रही हूँ ज्यादा सुन्दर नहीं लग रही लेकिन मुझे लगा कि मैं अच्छी देख रही हूँ बेवो कहती हैं कि प्रेग्डिंसी एक बहुत ही खुपसूरत सा टाइम है और उस टाइम पीरियट पे हमें अपने आप कुछ छुपाना नहीं चाहिए हम जैसे दिख रहे हैं हमें उसे लेकर काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट रहने की जरूरत है नेक्स्टिन आइन नियोस्ट्रम के रिपोर्ट